और और हमारी लाइफ जहां हम रहते हैं धरती से जुड़े एक और कमाल की फिटियो में आपका स्वागत है चलिए शुरू करते है दोस्तों जैसे ही प्रत्वी पर ओक्सिजन खत्म होगी तो हमें घुटन महसूस होने लगेगी और हमारा दिमाग काम करना बन कर देगा और ऐसा इसलिए होगा क्योंकि हमारी बोडी के अंदर जो सेल्स होते हैं उन्हें जिन्दा रहने के लिए ओक्सिजन के जरूरत पड़ती है अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि एक मिनिट तक तो हम अमारी सास को रोक सकते हैं लेकिन दोस्तों हम अमारी सास को तो रोक सकते हैं लेकिन हमारी बोडी ओक्सीजन की कमी के कारण एक मिनिट भी नहीं रह सकती अगर ओक्सीजन खत्म होती है तो हमारी पृत्वी से ओजोन लेयर भी खत्म हो जाएगी जिसकी वज़े से पृत्वी पर हीट बढ़ने लगेगी और solar radiation के कारण हमारी skin जल जाएगी अगर ozone layer नहीं रहेगी तो दिन में भी हमें आस्मान काला दिखाई देगा और फृत्वी पर अंदेरा चाने लगेगा ऐसा इसलिए होगा क्योंकि atmosphere में जो अन्य पार्टिगल मोजूद होंगे वहाँ blue light को बिखेर देंगे और oxygen खनप होने पर फिर से 21% pressure कम हो जाएगा जिसकी वज़े से हमारा सरदर्द होने लगेगा और कान में blood आने के chances बढ़ जाएगे oxygen नहीं रहेगी तो कोई भी इंधन जल नहीं पाएगा और चलती हुई गाड़िया उड़ते हुए plane हवा से नीचे गिर जाएगे और बिना metal वारी चीज़ें तूट कर भिखरने लगेगी और साथ ही हमारे घरों में लगे electronics devices तूट कर भिखर जाएगे क्योंकि oxidization की वज़े से ही metal चुड़ा रहता है आपको बता दें कि प्रित्वी की crust 47% oxygen से बनी हुई है और जैसे ही oxygen खत्म होगी तो प्रित्वी की crust तूटने लगेगी और 4 और भुकम आने लगेगा और मजबूत से मजबूत building भी तूट कर भिखर जाएगी या फिर दोस्तों एक तरह से माल लो प्रित्वी पर जीवन खत्म हो जाएगा दोस्तों हमें प्रित्वी पर जादा से जादा पेड लगाने चाहिए ताकि इस तरह की दूविदा कभी न आए उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सस्क्राइब करना न भूले जाए हिंद